आवादमी पार्टी के सयोजग अर्विन केश्रिवाल इस वक्त प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं, सुनते हैं तो किसी पत्रकार ने शीला दिक्षिजी जो उस वक्त की मुख्य मंत्री थी उनसे पूछा कि मैडम फसले खराब हो गई, इस पे आपको क्या कहना है तो शीला दिक्षिजी ने का अच्छा दिली में खेती भी होती है तो उस वक्त की मुख्यमंत्री जो 15 साल से मुख्यमंत्री थी उन्हें ये भी नहीं पता था कि दिल्ली के अंदर किसान भी रहते हैं और दिल्ली के अंदर खेती भी होती है हमारी जब सरकार बनी 2015 में तो उसके तुरंट बाद मिर को याद है ओले पड़े खेती खराब हुई और मैं खुद गया था और 20,000 रुपे प्रती एकड़ के हिसाब से हमने लोग किसानों को मुआफ़जा दिया था उसके बाद से दिल्ली देहाद का जो विकास का सिलसला चालू हुआ हमने इतने सारे सीवर ट्रीटमेंट प्लांट लगाए हैं सीवर से सीवर की कनेक्टिमिटी दी है सडकें बनाई है सबसे बड़ा डिमांड जब मैं जाता था उनकी होती थी भी स्कूल नहीं है स्कूल बहुत शांदार बनाए हैं महाँ पर हमने बहुत सारे प्लेगरांड बनाए हैं बहुत बड़े बड़े स्टेडियम बनाए हैं जो सबसे बड़ी डिमांड दिल्ली देहाद के लोगों को होती थी महला क्लिनिक बनाए हैं अस्पताल बनाए हैं तो जो विकास दिल् औरने से दिल्दी देहात में जो हमारे काम है उनको बल मिलेगा उनको गती मिलेगी और ओवर ओल डिल्ली में आम आदमी पार्टी को एक बहुत बड़ी टाकत मिलेगा तो मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूं पूर विधायक रह चुके हैं और ऐसे में सोमेश जोकी आमादमी पार्टी का हिस्ता बन रहे हैं साथी साथ उन्होंने पिछली कॉंग्रेस सरकार का भी जिक्र किया स्वर्गेशीला दिक्षित का नाम उन्होंने लिया जो कि दिली में मुख्यमंत्री के तोर पर बड़ी जिम्यदारी निभाती रही कॉंग्रेस नेता सोमेश शोकीन इन सभी बातों के बीच में आमादमी पार्टी में शामिल हो रहे हैं कि सोमेश शोकीन आमादमी पार्टी में शामिल हो रहे हैं